हाय गाइस, तो कैसे हो सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में हम खेलने वाले हैं pubg lite। पहली बार नहीं खेलने वाले, हम आगे भी पबजी खेलते थे, लेकिन आज पहली वीडियो मैं अपने चैनल पर डालने वाला हूँ pubg lite की। तो इस Gameplay को जब भी मैं इसकी गेम खेलने लगा होता हूँ तो मैं ये सोचता हूँ कि यार सोलो खेलना चाहिए, स्क्वाड में रैंक काफ़ी पुश कर लिए, सोलो में भी और डुओ में भी अपना रैंक पुश करना चाहिए। लेकिन जब भी सोलो पे क्लिक किया मेरे दिल से एक दर्द भरी आवाज़ निकली कि यार सोलो को छोड़, स्क्वाड लगा, तुझे इस बंदों की भीड़ में शायद कोई बंदी मिल जाए। तो भाई साहब जब भी हमको मिले लंगूर ही मिले, कभी हमको अंगूर नहीं मिले। और माशाल्लाह जो आज हमें स्क्वाड मिला है ना भाई, उसके साथ खेलने में हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आया। और पहले तो हमने सबको इनको रिक्वेस्ट सेंड की कि साथ में भाई जंप करते हैं, लेकिन यार नखरा ऐसा कि गद्दा भी साला ना उठाए, सिर्फ नंबर फोर ने उठा लिया हमारी रिक्वेस्ट और हम इसे लेके गए pubg lite में। हमारी सबसे फेवरेट जगह पायलट प्लाजा है और हम इसे वहाँ पे लेके गए क्योंकि वहाँ पे अच्छी लूट भी मिल जाती है और अच्छे खासे एनिमीज़ भी वहाँ उतरते हैं। तो हम इसे वहाँ पे लेके गए और हमें सबसे पहले जैसे हम उतरे तो हमें लेवल वन का बैग और कुछ बैंडेज मिले। उसके बाद हम अंदर गए और अंदर हमें मिला एक लेवल टू का जैकेट, उसके बाद मिनी फोर सिक्स और उसकी थोड़ी सी एमओ मिली। फिर हम छत के ऊपर गए तो देखा कि नंबर फोर जो है वो रिवाइव मांग रहा है हमसे, और हमने नीचे देखा तो एक पूरा स्क्वाड था वो उस पर रश कर रहा था। मतलब दो बंदे थे, एक को तो हमने यहाँ पे नॉक किया और जो दूसरा बंदा था वो थोड़ा सा भाग रहा था, इसीलिए हम उस पर इतनी आसानी से एम नहीं कर पाए, वो कभी इधर कभी उधर हो रहा था, लेकिन हमने फिर भी मार डाला भाई उसको। उसके बाद इनका जो तीसरा बंदा था वो नीचे इसी घर में था, उसके फीट आ रहे थे हमें, और हमने यहाँ पे उसका वेट किया कि वो ऊपर आएगा, रश करेगा। और भाई साहब इसने हम पे रश की। हम माना कि हम नोब हैं, लेकिन रश का हमारे पास बहुत अच्छा सा तौर है। तो ये थी हमारी सस्ती शायरी आज की pubg lite में। तो यहाँ से हमें मिल जाती है एक गन जिसमें दो गोली से जाती है, और उनके स्क्वाड का जो चौथा बंदा था वो सामने था, उससे जैसे हमने मारा इनका पूरा स्क्वाड मर गया। तो यहाँ से हमें पता चला कि ये पूरा स्क्वाड था, पहले पता नहीं था कि पूरा स्क्वाड है। उसके बाद यहाँ पे हमने थोड़ा सी मतलब और चेक किया कि कोई और चीज़ मतलब कोई और है तो नहीं यहाँ पे बंदा। तो यहाँ पे शायद कोई बंदा नहीं था, तो हम नीचे गए। नीचे जैसे गए तो हमारे सामने आ गए भाई बॉट भैया, बॉट भैया जैसे ही हमारे सामने बॉट, तो भाईजान इस गेम के जो होते हैं वो चलते फिरते हॉट ड्रॉप्स होते हैं। तो इससे हमें मिल जाती है एम फोर सिक्सटीन जो कि pubg lite में मेरी सबसे ज़्यादा फेवरेट गन है। तो हम छत के ऊपर फिर से आते तो सामने <laughs> कुछ और बॉट हमारे सामने होते हैं। एक बॉट को तो हम छत से ही नॉक कर देते हैं और दूसरा जो बॉट होता है वो थोड़ा सा सख्त बॉट होता है। सख्त बॉट मतलब अब थोड़ा सा ये डिफिकल्ट हमसे मरता है। इससे ऐसे हम एम फोर सिक्सटीन की एमओ क्यों बॉट पे ज़ाया करें, हम इसलिए ये दूसरी गन से मैं ऐसे मारता हूँ तो ये थोड़ा सा मतलब मुश्किल से मरता है हमसे। और उसके बाद हम यहाँ पे इसे अच्छी खासी लूट करते हैं, क्योंकि यार बोर्ड जो होते हैं वो मुझे तो लगता है कि चलते फिरते और ड्रॉप्स होते हैं। और यहाँ पे ये जो बॉट था इसे भी मारते हैं। एमओ हमने ज़ाया नहीं करनी एम फोर सिक्सटीन की। उसके बाद हम यहाँ पे अच्छी खासी उससे लूट करने के बाद फिर से हमें वो सामने एक और बॉट भैया नज़र आए और हमने यहाँ से भी फायरिंग उन पर शुरू की और उसके पास गए। तो पहले तो हमने ए के एम से उसको मारा, उसके बाद हमने कहा कि क्यों एमओ उस पर जाया करें, हम पिस्टल से मारते हैं इसे। हमें पिस्टल जैसे निकाला तो भाई इसका पिछवाड़ा बहुत सख्त था, तो इस पर दो हमारी मैगजीन्स खाली होगी, लेकिन ये फिर भी नहीं मरा और आखिरकार ये मर गया। और हमने इससे फिर लूट की और लूट करने के बाद हमने नंबर थ्री को कॉल की, क्योंकि वही रह गया था इस <laughs> आखिर में। तो हमने कहा कि आओ भाई मिलके खेलते हैं और हमने चिकन डिनर करना है। तो यार हमने यहाँ पे नंबर थ्री को कहा कि यार आओ मिलके खेलते हैं। उसके बाद हमें चिकन मारना, उसने कहा भाई कोई टेंशन नहीं है, खेलेंगे साथ में, चिकन मारेंगे। तो यहाँ से हम अपनी यूएसजी लेके उसकी तरफ गए और वो बगी पे था, वो हमारी तरफ आया और जिस तरीके से उसकी हालत हुई भाई साहब कसम से मज़ा ही आ गया उसको देख। तो इसीलिए कहते हैं जब चलानी ना आए ना तो गाड़ी में बैठते ही नहीं है। तो हमने इस यहाँ से नंबर थ्री का की लूट। उसके बाद हमने सोचा कि अब रश करने का तो फ़ायदा है नहीं, तो हमने कहा कि अभी नो प्रो गिरी को छोड़ते हैं, नो गिरी में आते हैं और हमने एक कमरे में कर लिया कैंप। तो भाई साहब हम जैसे कैंप करने के लिए कोई अच्छी सी जगह ढूंढ रहे थे तो हमें सामने वाली खिड़की से कोई बंदा हम पे फेंक रहा था हैंड ग्रेनेड। और जैसे हम बाहर निकले तो हम पहले वो हमारे आगे आगे था और हम उसके पीछे पीछे, और कुछ देर बाद हम उसके आगे आगे थे और वो हमारे पीछे पीछे, और वो धड़ाधड़ गोलियाँ चला रहा था और हम इसी इंतज़ार में थे कि जब उसकी रिलोड पे गन लगेगी हम उस पर एम करके उसे नॉक कर देंगे। तो ऐसा ही हुआ, जब उसकी गन जैसे ही रिलोड पे लगी हमने उसे नॉक किया और भाई साहब नॉक हो गए। उसके बाद हम जल्दी कवर में गए, अपने को मेडिकल किट लगाई। उसके बाद गन रिलोड करके हम जैसे ही बाहर निकले उसको मारने के लिए, गन शन रिलोड करने के बाद तो सामने एक बंदा था जो खुले में स्कोप खोल के एनिमी स्पॉट कर रहा था, तो हमने उससे भी मार डाला, उसे किल किया। और नीचे वाले भाई साहब पता नहीं किधर गए, कोई पता नहीं चला। उसके बाद जैसे ही हम फिर कवर में आए और फिर कवर में आने के बाद फिर जब बाहर निकले तो एक बंदा रॉकेट लॉन्चर लिए हुआ था। शुक्र है इसका जो रॉकेट लॉन्चर था वो रिलोड पे था और इसको भी हमने नॉक किया। उसके बाद सामने से कोई हमारी गाड़ी पे गोलियां चला रहा था, हमें पता नहीं चला, तो हमने स्मोक किया उधर और स्मोक किया कि ताकि वो उसकी डायरेक्शन थोड़ी सी हिल जाए, लेकिन उसने फिर भी हमारे यूएसजी को तबाह कर दिया। उसके बाद हमारे मिल जाते हैं फिर से बॉट भैया और हमने बॉट को मारा। बॉट को मारने के बाद हम फिर कवर में गए, गन रिलोड की। रिलोड करने के बाद हमने जैसे ही गन रिलोड किया हम बाहर निकले। बाहर निकल के हमने गाड़ी को जो है वो लिया और यहाँ से निकलने की की, तो हम गाड़ी में बैठे।
और यहाँ से हम जा रहे थे हॉट ड्रॉप की तरफ, तो सामने हमने देखा कि ट्रिपल स्टोरी पे कोई बंदा है, तो हमने वहाँ पे गाड़ी खड़ी की और सामने वाली बिल्डिंग के ऊपर चढ़े, क्योंकि हमें वहाँ से उसको ईजिली हम उसको स्प्रे कर पाते।
Band.
तो हमने पहले यहाँ पे गए तो वो ट्रिपल स्टोरी पे नहीं दिखा हमें, और हमने दूसरी जाके खिड़की से उसे सपोर्ट करने की कोशिश की तो हमें देखा वो, तो हमने हमने एम फोर सिक्सटीन से इसको थोड़ी सी स्प्रे किया, इसको थोड़ा सा डैमेज दिया इसको, लेकिन ये नीचे भाग गया। तो इसका एक दोस्त था जो नीचे से हम पे एम करने की कोशिश कर रहा था, तो हमने उसे जल्दी से जल्दी सपोर्ट कर लिया और उसको नॉक कर दिया हमने एम फोर सिक्सटीन से। नॉक करने के बाद हम जैसे उसे मारने गए तो पीछे से किसी ने मारा, पता नहीं किसने मारा भी हमें देखा नहीं। और जैसे हमने नॉक करने किया तो वो बंदा नहीं था, वो दोनों वहाँ दोस्त थे और वो चला गया था डबल स्टोरी पे उसे रिवाइव लेने, तो ट्रिपल स्टोरी पे सॉरी, तो ट्रिपल स्टोरी पे। और हमने फिर रश करने की पूरी कोशिश, फुल फुल अपनी हेल्थ जो थी वो उसके फुल किया। उसके बाद एम फोर सिक्सटीन को रिलोड किया और जैसे ही बाहर निकलने लगे थे सामने से एक तेज़ रफ्तार बगी गुजरी। तो भाई बगी को इतना तेज़ मत चलाया करो, नंबर थ्री जैसी हालत तुम्हारी भी हो जाएगी। तो मैं सोचता था यार दुनिया में सबसे बड़ा नोब जो हूँ वो मैं ही हूँ, लेकिन मेरी सोच को उन्होंने गलत साबित कर दिया। मुझसे भी बड़े नोब थे। मैं यहाँ सामने से खड़ा होकर इन दोनों को मार रहा हूँ और ये दोनों के दोनों को पता नहीं चला कि हमें गोलियाँ लग कहाँ से रही हैं। तो मैंने इनमें से एक आदमी एनिमीज को किल किया और दूसरा जो था वो नीचे भाग गया। तो जैसे ही नीचे भागा मैंने यहाँ से सामने देखा तो उनका एक और दोस्त था वो जो सामने था, उसको वहाँ पे नॉक किया और उसको भी किल नहीं किया, नॉक करके छोड़ दिया। और यहाँ से इससे लूट की, क्योंकि हमारे एम फोर सिक्सटीन की एमओ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। तो यहाँ से हमें एम फोर सिक्सटीन की थोड़ी सी एमओ मिल गई और हमने रिलोड किया और नीचे गए उसको मारने। तो हमें बिल्कुल पता नहीं था कि ये का तीसरा बंदा भी यहाँ पे ही होगा। तो वो इस बालकनी में छुपा हुआ था, हमने नीचे फीट आ रहे थे, हमने कहा नीचे जाते हैं, तो नीचे कोई बंदा नहीं था। जैसे ही हम ऊपर आए और वो बंदा हमारे सामने आ गया। हमारे यहाँ इंटरनेट थोड़ा स्लो हो गया, इसलिए हम फायर नहीं कर पाए। उसने हमें फायर किया और हमें नॉक कर दिया। तो सॉरी यार, हम चिकन नहीं लेके आ पाए आपके लिए, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हमारा आपके लिए चिकन लेके आएंगे। और हमारे माशाल्लाह जो स्कोर है वो हमारे सामने आ चुका है बिल्कुल जीरो जीरो जीरो। तो
हमारे स्क्वाड ने गन्स तो इस तरह उठाई हुई हैं, ऐसे लगता है कि pubg lite का साठ का साठ बना इन्होंने ही मारना है, लेकिन मार एक भी नहीं सके। तो हम बना रहे हैं भाई साहब एक स्क्वाड। अगर आप चाहते हो कि आप हमारे स्क्वाड में आ जाओ, हमारे साथ गेम करना चाहते हो, तो आप अपना आईडी नंबर नीचे comment कर दो, या हमारे डिस्क्रिप्शन में हमारा आईडी नंबर होगा, उससे जाके हमें फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड कर दो।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।